बाजपा के प्रदेश प्रवक्ता अनुराग सिंग देव के नेतरत्व में भाजपा युवा मोचा के कारेकर्ताओं ने स्वास्त मंतरी के बंगले का घिराफ किया वही अनुराग सिंग ने बताया कि कल भारतिय जंदापार्टी के सभी नेता और कारेकर्ता आदानी ने प्रभावित क्षेतर हस्देव अरणे परसा केते क्षेतर गई थे जहां ब्रक्षो की अंधा दुंद कटाई बदस्तूर जारी है वहां हम भाच्पा के साथियों को जाने से रोका गया और उस खेतर में जगे जगे 4,000 पुलिस बल तैनात कर दिये गए वह प्रशासन के सहयोगवा निगरानी में 10,000 पेड काट दिये गए वह किसी को भी उस खेतर में जाने नहीं दिया जा रहा है ये प्रदेश की कॉंग्रिस सरकार की दमनात्मक रवया सामने आ रहा है इसी कड़ी में आगे कहा कि भूपेश बगेल ने कहा था कि अगर स्वास्त मंतरी नहीं चाहेंगे तो पेड़ तो क्या एक डगाल भी नहीं कटेगी वह स्वास्त मंत्री ने कहा था कि अगर पेड़ कटा तो पहली गोली मैं खाऊंगा कहा गए बादे में जो उन्होंने किया था वह इसी सरगुजा की जनता ने उन्हें तीन बार विधाय नेता पतिपक्ष मंत्री वह मुख्य मंत्री के दोड में शामिल किया आज वे ऐसी जनता को भूल कर उसके खिलाब दमनकारी कानून चला रहे हैं इन सभी वायदों को लेकर स्वास्त मंत्री को नींद से जगाने के लिए आज उनके निवास का घेराफ किया गया है ब्यूरो रिपोर्ट देखिए कल भारती जनता पार्टी के सभी नेता और कारकरता कल जो प्रभावी छेत्र है जहां पर पेड़ कटाई हो रही है हस्देवर अरण में परसा केते छेत्र में वहां गय थे और वहां जंगल के बीच में पुलिस ने अंदर जाने नहीं दिया और कल जो सूचना मिली थी उसमें ये था कि वहां पर बल पुरुवक चार हजार पुलिस कर्मी तैनात है और हर चप्पे पर जंगल के और गाउं गाउं में पुलिस के द्वारा दमनात्मक तरीके से दस हजार पेड़ काटती है अब यहां के मंत्री टीए सिंग देव हो चेतर के बिदायक टीए सिंग देव है उनकी जो नयतिक responsibility थी और जो उन्होंने कहा था एक तो मुक्ह मंत्री ने कहा था कि हम टीए सिंग चाहेंगे तो एक पेड़ क्या डाली भी नहीं कटेगी और टीए सिंग देव नेकाथ थि कोली भी चलेगी तूपहली गोली में हखाऊ तो अब डाल भी कट रहा है पेड़ भी कट रही है औ और लोग वहां दमन भी किया जा रहा है तो कहा गए मंत्री जी और इसलिए इसके जो पूरा मामला है इसको लेकर हम लोग टीए सिंग डेवजी के बंगले में आए थी उनको जगाने के लिए कि आखिर में तीन तीन बार उनको यहां के लोगों ने बोट दिया अपना अशिर लोगों के के उपर जो अत्याचार हो रहा है उसमें वो गायब है इसको लेकर बीजेपी आज उनके दरवाजे को खटखटाने के लिए आई थी और यहां भी पुलिस बलतैना थे और खुद मंत्री जी लापता है तो अब यहां से हम लोग वापिस जार्म कहा था कि जब भ आ गिया वहां 4000 पुलिस वाले गोली चलाने के लिए तयार है तो आप आईये सामने ने विपक्ष तो सरकार पे रहने वाले जब गोली चलवा रहे हैं हम लोगों ने तो मांग की है कि 4000 पुलिस वाले उदयपुर छेतर से हटा लिए जाए जहां पर कट-कट रहा है वन अमल जारी करने से नहीं होगा ग्राउंड जीरो पर जो अत्याचार हो रहा है वो भूपेज बगेल के पुलिस और भूपेज बगेल के प्रसाशनिक अमले और भूपेज बगेल के फारेस्ट डिपार्टमेंट के लोगों के मौजूदगी में हो रहा है और यह सरकार चाहे तो इसको तुरंट रूख साथ है वह सूचना मिली थी कि माननी मंत्री जी टियस सिंदेव जी के निवास का घिरावाज किया जाएगा उनके निवास के बाहर हमने आज परियाब सुरक्षा वाउस्था रखी थी और हमने सभी को निवास के बाहर ही रोक लिया किसी को अंदा नही हुई है कल उदैपूर छेत्र में भी यह गए हुए थे वहां जो बाच्चीत हुई थी उसके अधार पर मैं यह बता सकता हूं कि इनके द्वारा परसाइस्थ केते बासें पर्योजना से समंधित जो व्रिक्स कटाई हाल में की गई है उसका यह विरोध कर रहे हैं जबकि वास्तविक इस्थिति यह है इस परसाइस्थ केते बासें पर्योजना यह तो सभी प्रकार की अनुमतिया प्राप्त है राज्य सासन से विश्वकृति है केंद्र सासन से स्विकृति है फॉरेस्ट का डाइवर्शन अल्रेडी हो चुका है और इसी के तहत 43 सेक्टेयर यह सबसे प 不rim चाहिं और इनीं जान के विदोहन का अधेस हुआ था और उसी के तहत्त पिर्सकताई की गई है पहली परियोजना है सबसे परियोजना सबसे पर्योजना है सबसे पहले परियोजना परसा कोल ब्लॉक 2 और तीसरा कोई एक्सटेंशन तो जिस तरह से मान्नी मंत्री जी ने भी अपने वक्तम बताया था कि सेकंड और ठर्ड परसा कोल ब्लॉक 2 और के्सेंशन इसको लेकर अभी कोई कारवाही नहीं की जारी है और जो सबसे पहली परियोजना है जिसके लिए सभी प्रगार के अनुमतियां प्राप्त है सभी प्रगार के अप्रूबल्स है उसमें कहीं आज तक उसको लेकर कोई बात नहीं हुई है देखिए कुछ लोगों के द्वारा भ्रहम फैलाया गया है उसके चलते यह विरोध हो सकता है और हम उसी भ्रहम को दूर करने का प्यास कर रहे हैं जो भी जिनको भी गलत फ्रमिया हम उसे दूर करने का प्यास कर रहे हैं विसे इसकर अभी हम जो पोल ब्लॉक छेत रहे उन ग अचानक वहां पहुंच जाए विरोध करने लगे और यदि पेड गिरने से किसी को चोट पहुंच सकती है तो ऐसी स्थिती से निपटने के लिए कोई भी असरुचित धंग से जहां जिस साइट पर पेड काटा जा रहा है वहां ना पहुंच के वहां पहुंच ना जाए इसल किसी को चोट ना पहुंचे किसी को हानी ना पहुंचे